हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। सो प्यारे बच्चों, आप सभी के लिए रिजल्ट को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आ चुका है, क्योंकि बच्चे काफ़ी पैनिक में है कि सर कितना दिन और वेट करना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है, रिजल्ट अच्छा आएगा ख़राब आएगा, अपडेट क्या है। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको रिजल्ट का स्टेटस बता दूँ तो क्लास टेंथ वाले बच्चों का ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट रेडी होने वाला है, बट अभी तक क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों का कुछ प्रोसेसेस अभी बाकी है। सीबीएसई का ट्रेंड्स ये बोलता है कि चाहे क्लास टेन का रिजल्ट कितना भी पहले प्रिपेयर्ड क्यों ना हो जाए, बट पहले क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों का ही रिजल्ट डिक्लेयर करना है, उससे दो या फिर चार घंटा बाद ही क्लास टेंथ वाले बच्चों का रिजल्ट को डिक्लेयर किया जाए। तो सीबीएसई अपने ट्रेंड्स को मेंटेन करते हुए जो अब आपके लिए लेटेस्ट रिजल्ट का जो डेट आ रहा है वो है अराउंड ट्वेल्थ ऑफ मई से लेकर फिफ्टींथ ऑफ मई के बीच में आपका रिजल्ट इस बार डिक्लेयर होने जा रहा है। ध्यान रखिएगा कि लाखों बच्चों ने इस बार सीबीएसई का एग्जाम अपीयर हुआ है हुए थे। जो रिजल्ट है वो लास्ट ईयर की तरह लगभग उसी की तरह रिजल्ट इस बार भी बच्चों का आ रहा है, ऐसा हमारा हमें इंटरनल अपडेट मिला है। तो यानी कि जो लास्ट ईयर के आसपास जो पासिंग क्राइटेरिया था उतना ही पासिंग परसेंटेज इस बार भी ऑलमोस्ट रहने जा रहा है। ध्यान रखिएगा, बच्चों ने अगर अपनी कॉपी को अच्छे से लिखा है तो उनको मार्क्स दिए गए हैं, हर एक सब्जेक्ट में लीनियंट चेकिंग किया गया है और जो बच्चे चार पाँच छः मार्क्स से फेल हो रहे थे उनको डेफिनेटली बच्चे को ग्रेस मार्क्स दे के, मॉडरेशन दे के, बोनस मार्क्स दे के पास किया गया है। ध्यान रखिएगा, अगर आपका marks out of eighty seventy five या फिर out of seventy sixty five आ रहा है तो आपको दिया गया है, बट इससे ज़्यादा आ रहा है तो कॉपी को थोड़ा सा स्ट्रिक्ट वे में चेक किया जा रहा है। यानी कि अस्सी में सेवेंटी फाइव तक अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो वेल एंड गुड, आपको एज it is lenient तरीके से मार्क्स दिया गया। बट अगर आपका सेवेंटी में सिक्सटी फाइव में भी सेम केस है, बट अगर आपका सेवेंटी में सिक्सटी फाइव से ज़्यादा या फिर एटी में सेवेंटी फाइव से ज़्यादा मार्क्स आ रहा है तो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट चेकिंग किया गया है, क्योंकि सीबीएसई मतलब आसानी से हर एक बच्चे को पचानवे परसेंट से ज़्यादा मार्क्स नहीं देता है। तो अगर आपका अप टू पचानवे परसेंट मार्क्स है अगर आ रहा था तो आपको डेफिनेटली लीनियंट तरीके से कॉपी चेक किया गया है और आपको मार्क्स दिया गया है, तो उसका टेंशन आपको नहीं लेना है। हर एक मेन सब्जेक्ट में आपको मार्क्स दिया गया, चाहे क्लास टेंथ का मैथ्स हो गया, साइंस हो गया, क्लास ट्वेल्व का फिजिक्स हो गया, मैथ्स हो गया, अकाउंटेंसी वगैरह हो गया, सारा मेन सब्जेक्ट में आपको अच्छा खासा grace and bonus marks as well as lenient checking किया गया है।
क्या बात क्लियर है? Very good. English में भी कॉपी चेकिंग को लीनियंट रखा गया है, बट वापस से ये थोड़ा सा टीचर डिपेंडेंट हो जाता है कि कौन टीचर ने आपकी इंग्लिश की कॉपी को चेक किया है, क्योंकि सेम टीचर अगर आपका सेम कॉपी दो अलग अलग इंग्लिश का टीचर चेक करता है तो आपको एक टीचर अस्सी में पचहत्तर दे सकता है और दूसरा टीचर अस्सी में आपका चौवन भी दे सकता है। तो ये टोटली टीचर डिपेंडेंट होता है इंग्लिश का कॉपी, यानी कि आपको आपका लक इसमें काफ़ी ज़्यादा मैटर करेगा। ध्यान रखिएगा कि अगर कोई बच्चे ने एक्स्ट्रा क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है तो जो बेस्ट ऑफ टू है उसी को कंसिडर किया जा रहा है फाइनल मार्क्स को कैलकुलेट करने टाइम। अगर बच्चे ने सेम क्वेश्चन को दो बार रिपीट किया है सब्जेक्टिव क्वेश्चन को, तो उसमें भी जो बेस्ट ऑफ टू है उसी को कंसिडर किया जा रहा है और बच्चे को स्टेप मार्किंग प्रॉपरली दिया जा रहा है, फॉर्मूला के स्टेप मार्किंग, हर एक स्टेप के स्टेप मार्किंग दिया जा रहा है, तो आपको इसका टेंशन नहीं लेना है। तो दोस्तों यही था आपके लिए अपडेट। रिजल्ट आपका next ten to twelve days के अंदर आपके हाथ में होगा। I hope कि आप सभी का रिजल्ट अच्छा आए। ऑल the best. Channel को Subscribe कर दीजिएगा, कोई भी अपडेट आए तो सबसे पहले हम हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।